Good morning dear students. Today we are going to start our next part of our chapter second. तो सेकंड चैप्टर में हम जो है पेनिनसुलर प्लेट्यू का जो पार्ट था उसको हम डिस्कस कर रहे थे, उसी में आगे बढ़ते हैं आज। Deccan plateau. The Deccan plateau is a triangular land mass that lies to the south of the river Narmada. जो दक्षिण का पठार है वो ट्रायंगुलर यानी कि त्रिकोणीय आकार में है and lie to the south of the river Narmada, और नर्मदा नदी के दक्षिण में ये स्थित है। The Satpura range flanks its broad base in the north, और उत्तर में जो इसका बेस आधार है, ब्रॉड यानी कि बहुत ही लंबा चौड़ा आधार है, वो कौन बनाती है? सतपुड़ा की जो श्रेणियाँ हैं, पहाड़ियाँ हैं, वो फैली हुई हैं वहाँ पे। While the Mahadev, the Kaimur hills and the Maikal range from its sorry form its eastern extension. और महादेव, द कैमूर, कैमूर की पहाड़ियाँ हैं और मैकाल की जो पहाड़ियाँ हैं वो किस साइड हैं इसकी? ईस्टर्न एक्सटेंशन यानी कि पूर्वी जो फैलाव है इसका, उसकी तरफ ये तीनों पहाड़ियाँ जो है वो पाई जाती हैं। Locate these hills and ranges in the physical map of India. Bharat के मैदान में ये पहाड़ियाँ और ये श्रेणियाँ जो है आपने दर्शानी है, दिखानी है। The Deccan plateau is higher in the west and slope gently eastward. दक्षिण का जो पठार है ये, ये हायर मतलब ऊंचा है किस साइड? वेस्ट की तरफ, पश्चिम में इसकी ऊंचाई ज़्यादा है एंड स्लोप जेंटली ईस्टवर्ड, और हल्के ढाल के साथ किस तरफ जाता है? ईस्टवर्ड यानी कि पूर्व की ओर। An extension of plateau is also visible in the north east, और इस प्लेट्यू, इस पठार की जो एक्सटेंशन है, फैलाव है, वो किस किस तरफ भी है? नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्व की तरफ की भी देखने को मिलता है। Locally known as the Meghalaya, कहाँ तक? जैसे कि मेघालय है, कार्बी एंगलोंग प्लेट्यू और कार्बी एंगलोंग जो पठार है वहाँ पे, नॉर्थ कछार हिल और उत्तरी कछार की जो पहाड़ियाँ हैं उस तरफ ये फैला हुआ है। It is separated by a fault by the Chota Nagpur plateau. Fault क्या होता है कि मतलब दो प्लेटें जो टूट के जैसे उनके बीच जो बड़ी सी दरार पैदा हो जाती है, फॉल्ट यानी कि एक नीचे धंस जाती है और एक ऊपर उठ जाती है प्लेट, ठीक है। तो उसके द्वारा ये अलग किया जाता है किससे? छोटा नागपुर के पठार से। Three prominent hills range from the west to east are the Garo, the Khasi and the Jaintia hills. और तीन जो है वहाँ पे बहुत मतलब पहाड़ियों की श्रेणियाँ हैं, कौन सी? गारो, खासी और जयंतिया, ये जो पहाड़ियाँ हैं वो पाई जाती हैं तीनों कहाँ पे? ईस्टर्न जो इंडिया है उसमें।
नेक्स्ट पैराग्राफ है, the Western Ghats and the Eastern Ghats mark the western and the eastern edge of the Deccan plateau respectively. जो उत्तरी घाट, सॉरी पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट हैं, ये दोनों क्या करते हैं, इसके पूर्वी और पश्चिमी किनारों के ऊपर फैले हुए हैं या उसकी सीमा को निर्धारित करते हैं। Western Ghat lies parallel to the western coast. जो वेस्टर्न घाट यानी कि पश्चिमी घाट जो है वो पश्चिमी जो तट है उसके साथ साथ फैला हुआ है। They are continuous and can be crossed through passes only. ये क्या है, लगातार की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, लगातार इसमें पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, और कंटिन्यू है, और उनको कैसे क्रॉस, कैसे पार कर सकते हैं हम दर्रों की बजाय, ठीक है। पासिज, पासिज क्या होते हैं, दर्रे, यानी कि छोटे छोटे रास्ते होते हैं उन पहाड़ियों से निकलने के, यानी कि हर जगह से उनको क्रॉस कर सकते हैं कहीं से भी, ठीक है, उसमें पासिज बने हुए हैं। Locate the Thal, Bhor and the Pal Ghat in the physical map of India. तो थाल घाट, भोर घाट और पाल घाट ये हमें दिखाने हैं, ठीक है, कहाँ पे, वेस्टर्न घाट में जो है, पश्चिमी घाट के अंदर भारत के मैप में। नेक्स्ट है, the Western Ghats are higher than the Eastern Ghat. जो पश्चिमी घाट है वो पूर्वी घाट की अपेक्षा क्या है, हायर, यानी कि ऊंचा है, ऊंचाई ज़्यादा है। Their average elevation is 900 to 1600 metres as against 600 metres of the Eastern Ghat. Eastern Ghat की जो ऊंचाई है एवरेज यानी कि औसत वो 600 मीटर है, जबकि वेस्टर्न यानी कि पश्चिमी घाट की जो ऊंचाई है वो क्या है, 900 से 1600 मीटर तक है। The Eastern Ghat stretch from the Mahanadi valley to the Nilgiris in the south. जो पूर्वी घाट है वो कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है, महानदी की घाटी है जो वहाँ से और नीलगिरी की पहाड़ियों तक, ठीक है, साउथ में नीलगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं। The Eastern Ghats are discontinuous and irregular and dissected by rivers draining into the Bay of Bengal. जो नदियाँ, ठीक है, जो नदियाँ इस पठार से बहकर बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी में जो गिरती हैं वो क्या बनाती हैं इसको, डिसकंटिन्यूस, यानी कि वो लगातार एक जैसा नहीं है, कहीं से भी टूटा फूटा है, एंड इरेगुलर, ठीक है, और विषम है मतलब, एंड डिसेक्टेड, और क्या किया गया है उसको बांटा गया है, ठीक है, बांटा गया किसके द्वारा, नदियों द्वारा, जो कि बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में बहकर गिरती हैं। The Western Ghats cause orographic rain by facing the rain bearing most wind to rise along the western slope to of the Ghats.
ये कहता है कि जो पश्चिमी घाट है उसमें जो पर्वतीय वर्षा भी होती है, क्योंकि उसकी ऊंचाई ज़्यादा है। जब पवनें क्या होती हैं, समुद्र के जैसे किनारे तो है ही है, समुद्र के पास ही है, समुद्र से जो हवाएं आती हैं जिनमें मॉइस्चर होता है बहुत ज़्यादा, वो पश्चिमी घाट के पश्चिमी जो सतह है, स्लोप है, ढाल है, उनके सहारे ऊपर चढ़ती हैं और वहाँ पे उस वजह से क्या होता है, पवनें जितनी ऊंची जाएंगी तो ठंडी होती जाएंगी और ठंडी होंगी तो पानी में कन्वर्ट हो जाएंगी, वो वाष्प होते हैं जो जल वाष्प, ठीक है, मॉइस्चर जो होता है वहाँ पे उसमें, ठीक है, और बारिश करती है। The Western Ghats are known different local name. जो पश्चिमी घाट है वो विभिन्न लोकल के स्थानीय नामों में के द्वारा जाना जाता है। The height of the Western Ghats progressively increase from north to south. जो पश्चिमी घाट है उसकी जो ऊंचाई है नॉर्थ यानी कि उत्तर से दक्षिण की ओर जाते हैं तो प्रोग्रेसिवली यानी कि बढ़ती जाती है, ठीक है, लगातार। The highest peak include the Anaimudi. इसकी सबसे जो ऊंची चोटी है वो कौन सी? अनाईमुडी, जिसकी ऊंचाई कितनी है? दो हज़ार छः सौ पचानवे मीटर। एंड the Doddabetta, ठीक है, दोदाबेटा जो है इसकी दूसरी, अ, बड़ी चोटी है, ऊंची चोटी है, दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर। महेंद्रगिरी, महेंद्रगिरी जो है इसकी ऊंचाई जो है एक हज़ार पाँच सौ एक metre. Is the highest peak of the Eastern Ghat. और ये कौन किसकी सबसे ऊंची चोटी है? पूर्वी घाट की। Shevaroy hills and the Javadi hills are located to the south east of the Eastern Ghat. तो सेवरॉय हिल और जवादी हिल ये कहाँ पे हैं? South east of the Eastern Ghat, पूर्वी घाट के साउथ ईस्ट में यानी कि दक्षिण पूर्व में स्थित हैं। Locate the famous hill stations of Udhagamandalam, popularly known as Ooty, and the Kodaikanal. ठीक है, ये जो चोटियां हैं हिल स्टेशन है, सॉरी हिल स्टेशन है फेमस ऊटी, काफ़ी फेमस है ऊटी, ठीक है, दक्षिण भारत में। तो, तो ये जो हिल स्टेशन है इनको हमने लोकेट करना है, इंडिया के मैप में दिखाना है। कौन से हैं? Udhagamandalam popularly name as Ooty, Ooty के नाम से जो जाना जाता है, एंड कोडाईकनाल, ये तीनों जो है हमें उसमें शो करने हैं। ठीक है, आज के लिए हम इतना ही करते हैं। Thank you so much guys.